सो हेलो गाइस, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम हमारे साहित्य सागर का जो पोयम का पोर्शन है, उसका जो chalna hamara kaam hai, इस चैप्टर का जो पोयम है ये हम आज करने जा रहे हैं। ओके, सो ये जो पोयम है ये बेसिकली एक मोटिवेशनल पोयम है, जिसका मेन जो थीम है वो ये है कि जीवन में जो संघर्ष करते हैं उन्हें ही सब कुछ प्राप्त होता है। जिसे जो जीवन में संघर्ष करते हैं सिर्फ उन्हें ही प्राप्त होता है और किसी को कुछ प्राप्त नहीं होता है। If you struggle then only will you get something, if you don't struggle you won't get something. इसीलिए हमें हमेशा स्ट्रगल करते रहना चाहिए, हमें हमेशा मेहनत करते रहना चाहिए। तो ये भी जो पोएम है ये कुछ उसी के जैसा है, जहाँ पे कहता है chalna hamara kaam hai. अब यहाँ पे जो चलना है इसका मतलब वो जो रोड पे हम लोग चलते हैं उसके बारे में नहीं बोला गया है। यहाँ पे चलने का मतलब होता है जीवन में परिश्रम करना। तो ये जो chalna hamara kaam hai, यह चैप्टर, यह जो पोएम है ये बेसिकली हमें क्या बोलता है कि जीवन में कुछ भी हो जाए हमें कभी भी रुकना नहीं चाहिए। We should never take up, मतलब हमें कभी भी स्टॉप नहीं हो जाना चाहिए। We should never stop. हाँ, बीच में कभी एक दो बार ब्रेक ले लिया ठीक है, लेकिन हमेशा ही चलते रहना चाहिए। ओके, तो इस पोएम का कुछ खास वैसा है नहीं कि मैं इसको पहले से ही आपको समझा दूं, तो आइए इसको हम मेन पोएम से ही स्टार्ट करते हैं। गति प्रबल पैरों में भरी, फिर क्यों रहूं दर दर खड़ा, जब आज मेरे सामने है रास्ता इतना पड़ा। जब तक ना मंजिल पा सकूं तब तक मुझे ना विराम है, chalna hamara kaam hai. अब यहाँ पे कवि जो है वो सबसे पहले अपने बारे में यह बताते हैं कि उनके पैरों में गति प्रबल है, मतलब उनके अंदर में बहुत सारा जिसे हम लोग कहते हैं शक्ति है, जो कि हम लोग सिंपली कह सकते हैं जो कि क्वालिफिकेशन होता है या फिर किसी चीज़ को करने का जो इच्छा शक्ति होता है वो उनमें बहुत ज़्यादा है। तो फिर वो रुके क्यों, जब उनके पैरों में बहुत शक्ति है और वो आराम से चल सकते हैं, तो फिर वो रुके क्यों जब आज उनके सामने में इतना बड़ा रास्ता है। मतलब जब उनके सामने में इतना कुछ है करने को और उनके पास उ-, उ-, उतना कुछ करने की सहन शक्ति भी है और करने की भी शक्ति है, तो फिर वो रुके क्यों, ये इसका मेन मतलब है।
कवि यह कहते हैं कि जब तक ना मंजिल पा सकूं तब तक मुझे ना विराम है, chalna hamara kaam hai, और मैं ऐसे ही चलता रहूँगा और जब तक मुझे कोई मंजिल नहीं मिल जाती है तब तक मुझे ना विराम है और मुझे कहीं पे भी रुकना नहीं है, मुझे चलते ही रहना है। तो ये जो पहला वाला पोएम है, मतलब जो पहला पार्ट है इसका, वो बेसिकली एक इंट्रोडक्शन है जहाँ पे कवि अपने वर्तमान स्थिति के बारे में बताते हैं कि उनके अंदर में फुल पोटेंशियल है कि वह अभी मेहनत कर सकते हैं और सामने में भी इतना कुछ है करने के लिए, तो फिर वो क्यों खुद को रोके। Why he should stop when he has the potential to do everything जो कि उनके सामने में है। जब वह सब कुछ कर सकते हैं तो ऐसे में रुकने का कोई मतलब नहीं बनता है। और वो यह कहते हैं कि मैं जब तक मंजिल को ना पा सकूं तब तक मुझे ना विराम है, और मैं जब तक अपनी मंजिल को पा नहीं लेता हूं तब तक मुझे विराम नहीं है, तब तक मैं रुकूंगा नहीं। चलना जो है वह मेरा काम है। कुछ कह लिया कुछ सुन लिया कुछ बोझ अपना बट गया, अच्छा हुआ तुम मिल गई कुछ रास्ता ही कट गया, क्या राह में परिचय कहूँ राही हमारा नाम है, chalna hamara kaam hai. अब यहाँ पे कवि जो जीवन में हर किसी के होता है कि हर किसी के जीवन में उसका जीवन संगिनी आता है, या तो हस्बैंड या तो वाइफ, तो उसी के बारे में यहाँ पे बोला गया है कि जीवन में हम किसी को कुछ कहते हैं या फिर कोई हमें कुछ कहता है, या फिर हम किसी को कुछ सुनाते हैं और कोई दूसरा हमें कुछ सुनाता है। मतलब यह कुछ कह लिया कुछ सुन लिया का मतलब है कि जीवन में जो नॉर्मल चीज़ें होती रहती हैं उन्हीं के बारे में यहाँ पे बोला गया है कि कुछ मैंने कहा कुछ तुमने कहा, कुछ मैंने सुना कुछ तुमने सुना। तो ऐसे ही जीवन का जो बोझ है वह हट गया था, और अच्छा हुआ कि तुम मुझे जीवन में मिल गई। मतलब मुझे जीवन को आसान, मेरे जीवन को आसान करने के लिए तुम मुझे अपने तुम मुझे मेरी ज़िंदगी में मिल गई थी, उससे जो मेरा रास्ता है वो थोड़ा सा आसान हो गया था। लेकिन मेरा जीवन सिर्फ वहीं तक रुका हुआ नहीं है। जीवन में तो जो जीवन में होना है वो तो होता ही रहेगा। ये जो है कुछ कह लिया कुछ सुन लिया कुछ बोझ अपना फट गया, इसका मतलब है कि जीवन में हम लोगों से मिलते जुलते रहते हैं, लेकिन इससे जीवन रुकता नहीं है। और यहाँ पर वह कहते हैं कि मैं अपना परिचय क्या दूँ, मतलब मैं अपने बारे में क्या बताऊँ, मैं तो एक राही हूँ। अब राही कौन होता है? राही एक स्ट्रेंजर होता है, जैसे हम लोग ये कह सकते हैं जो कि रास्ते पे चलते रहते हैं। तो उन लोगों का क्या होता है कि वो लोग बस ऐसे ही रास्ते पे चलते रहते हैं। तो राही वह होता है जो कि एक गोल के साथ रास्ते पे चलता है।
तो वही यहाँ पे बोला गया कि मैं अपना परिचय क्या दूं, यह जीवन मेरा रास्ता है और जैसे एक राही अपने रास्ते पे चलता ही रहता है, वैसे मैं भी अपने जीवन पे चल ही रहा हूँ और चलना जो है वह मेरा काम है। जीवन अपूर्ण लिए हुए पाता कभी खोता कभी, आशा निराशा से घिरा, हंसता कभी रोता कभी, गतिमति न हो अवरुद्ध, इसका ध्यान आठों याम है, chalna hamara kaam hai। और यहाँ पे कवि यह बताते हैं कि यह जो मनुष्य का जीवन है वो अपूर्ण है, मतलब वो इनकम्प्लीट है, वह कभी भी पूरे तरीके से कंप्लीट नहीं हो सकता है। इस जीवन में हम कभी कुछ पाते हैं तो कभी कुछ खोते हैं, कभी हमें आशा होती है तो कभी हमें निराशा होती है, कभी हम हंसते हैं तो कभी रोते हैं। मतलब यहाँ पे जीवन में जो चीज़ हमेशा चलता रहता है उसी के बारे में बोला गया है कि यह जो जीवन है वह कभी भी पूर्ण नहीं होता है, यह लाइफ हमेशा इनकम्प्लीट ही रहता है, इसमें कुछ ना कुछ ऐसा होता ही है जो कि हमारे पास रह ही जाता है। तो उसी पे वह बोल रहे हैं कि यह जो जीवन है वो मेरा अपूर्ण है और मैं इसमें कभी कुछ पाता हूँ तो कभी कुछ खोता हूँ, मैं कभी खुश होता हूँ तो मैं कभी निराश होता हूँ, मैं कभी हंसता हूँ तो मैं कभी रोता हूँ, लेकिन इससे जो मेरा जीवन है वो अवरुद्ध नहीं हो जाता, मतलब मेरा जीवन जो है वो रुक नहीं जाता है। गतिमति ना हो अवरुद्ध, इसका ध्यान आठों आठों याम है। अभी आठों याम का मतलब क्या होता है? याम का मतलब होता है एक पहर। अब पहर क्या होता है? देखिए, एक जो दिन होता है, एक दिन में 24 घंटे होते हैं। अब उन 24 घंटों को आठों पहर में बांटा जाता है, मतलब 3 घंटे का एक पहर होता है, जिसे हम लोग जिसे हम लोग क्या कहते हैं, नॉर्मली हम जानते हैं कि एक दिन में मॉर्निंग होता है, आफ्टरनून होता है, फिर उसके बाद इवनिंग होता है और डे होता है। लेकिन इसी के साथ साथ एक ऐसा भी टाइम होता है जो कि मॉर्निंग और आफ्टरनून के बीच में हो, फिर आफ्टरनून एंड इवनिंग के बीच में हो, फिर इवनिंग एंड नाइट के बीच में हो, फिर नाइट एंड मॉर्निंग के बीच में हो, ऐसे भी टाइम होते हैं। तो यही जो अलग-अलग हम बोल रहे हैं कि कभी मॉर्निंग है तो कभी मॉर्निंग और डे के बीच में टाइम, तो इसी को पहर बोला जाता है। तो आठों पहर का मतलब सिंपल आप मैं आप ये समझ सकते हैं कि 24 घंटे। आप बस इतना ही ध्यान रखिए। आठों पहर क्या होते हैं ये आपको उतना जानने की जरूरत नहीं है, बस आप इतना जान के रखिए कि, कि 3 घंटे का एक पहर होता है और 8 पहर मतलब 24 घंटा। तो कवि यह कहते हैं कि जीवन में यह जो अपूर्ण जीवन है जिसमें आना जाना होता ही रहता है, जिसमें हम कभी कुछ पाते हैं तो कभी खोते हैं, कभी हमें आशा होती है तो कभी हमें निराशा होती है। तो इससे मेरा जीवन रुका नहीं है और मुझे इस बात का पूरा ज्ञान है, I have full consciousness कि मेरा जो गतिमति है वो अवरुद्ध नहीं हुआ है। मतलब मेरे जीवन में जो कुछ भी हो रहा है उससे मेरा जीवन रुका नहीं है और यह बात मैं अच्छी तरीके से जानता हूँ। मुझे पूरा नॉलेज है कि मेरा जीवन इससे रुका हुआ नहीं। मतलब हम जो बोलते हैं ना कि डिस्ट्रैक्ट हो जाना, कोई चीज़ जीवन में बीच में आ गया तो उससे डिस्ट्रैक्ट हो गए, तो यह डिस्ट्रैक्शन जो है वह मेरे पास, मतलब वह डिस्ट्रैक्शन मेरे में नहीं है, यह बात मुझे चौबीसों घंटे याद रहता है। और चलना जो है वो मेरा काम तो है ही। फिर इस विशद विश्व प्रवाह में किसको नहीं बहना पड़ा, सुख दुख ही तरह, सुख दुख हमारी ही तरह किसको नहीं सहना पड़ा। पर व्यर्थ क्यों कहता फिरूं मुझ पर विधाता वाम है, chalna hamara kaam hai. अब यहाँ पे कवि वह सब चीज़ के बारे में बोलते हैं जो कि हर किसी के जीवन में होता है। कवि यह कहते हैं कि यह जो विशद विश्व प्रवाह, मतलब यह जो इतना इतना बड़ा जो दुनिया का समुद्र है, सॉरी समुद्र नहीं, इतना बड़ा जो लहर है, यह जो प्रवाह है, इतना बड़ा प्रवाह का मतलब होता है जिसे वेव कहा जाता है। तो यह जो दुनियादारी, यह जो दुनियादारी का जो वेव है, इसमें कौन है ऐसा जो नहीं बहा है? कौन ऐसा है जिसको दुनियादारी ने अपने अंदर में नहीं खींचा हुआ है? सभी को खींचा हुआ है। कौन है जिसे सुख दुख नहीं सहना पड़ा? मतलब क्या कोई <coughs> क्या कोई ऐसा है जिसे सुख दुख नहीं हुआ? ऐसा तो कोई नहीं है। इस दुनियादारी में सभी को बहना पड़ा, सुख दुख भी हर किसी को सहना पड़ा। मैं ही सिर्फ नहीं हूँ जिसने सुख दुख सब देखे हुए हैं, हर किसी ने सुख दुख देखे हुए हैं। तो फिर मैं ऐसा क्यों कहूँ कि मुझ पर विधाता वाम है? मतलब यह जो देवता है, यह जो भगवान है, यह सिर्फ मेरे ही ऊपर दुख को दे रहा है, ऐसा मैं क्यों बोलूँ? बहुत लोगों का आदत होता है ना कि कहते हैं कि भगवान ने मुझे कुछ भी नहीं दिया, भगवान मेरे ऊपर इतने नाराज़ क्यों हैं? तो इसका सिंपल आंसर है कि देखिए, भगवान सिर्फ आपके ऊपर में ही नाराज़ नहीं है। इस दुनिया में आपके जैसे करोड़ों लोग हैं और वह करोड़ों लोगों को एक ही जैसा देखते हैं। तो आप यह नहीं बोल सकते हैं कि भगवान जो है उन, उनकी मुझसे पर्सनल दुश्मनी है इसलिए वह सिर्फ मुझे ही देखते हैं, वह सिर्फ मेरे ही ऊपर उन्होंने दुख दिया हुआ है। ऐसा नहीं है, दुख हर किसी को मिला है। ऐसा नहीं है कि भगवान सिर्फ हमारे ऊपर ही रुष्ट हैं, ऐसा नहीं है। हर किसी को दुख मिला है इस जीवन में। इसीलिए हम, हमें इस बात की कंप्लेन नहीं करनी चाहिए कि भगवान ने सिर्फ मेरे ही साथ मतलब भगवान ने मुझे ही सिर्फ दुख दिया है। हमें चलते रहने के ऊपर में ध्यान देना चाहिए, ठीक है। फिर एक मैं मैं पूर्णता की खोज में दर दर भटकता ही रहा, प्रत्येक पग पर कुछ ना कुछ रोड़ा अटकता ही रहा। फिर हो निराश क्यों मुझे, जीवन इसी का नाम है, chalna hamara kaam hai. अब यहाँ पे उन लोगों के ऊपर में बोला गया है जो हमेशा अपने जीवन में परफेक्शन खोजने की की कोशिश करते हैं। देखिए, जीवन एक ऐसा चीज़ है जिसमें परफेक्शन नाम का नाम का जो चीज़ है वो कभी भी नहीं आता है। आप कितना ही कोशिश क्यों ना कर लें, आपका लाइफ बिल्कुल परफेक्ट नहीं हो सकता है, ये इम्पॉसिबल है। तो वही यहाँ पे वो कवि कह रहे हैं कि मैं जानता हूँ कि पूर्णता, पूर्णता का मतलब होता है कंप्लीटनेस, परफेक्शन। तो ये जो परफेक्शन है मैं इसे हमेशा खोजता रहा, मैं कभी यहाँ पे जाता कभी वहाँ पे जाता, मैंने हर वो कोशिश की कि जिससे मेरा जीवन एकदम परफेक्ट हो सके। मतलब जैसा जीवन लोग कहते हैं कि जन्म हुआ, अच्छे परिवार में जन्म हुआ, अच्छा बचपन था, अच्छे स्कूल में गए, अच्छे कॉलेज में गए, अच्छी नौकरी मिली, अच्छी बीवी मिली, जो बाल बच्चे हैं वह भी अच्छे हुए, बुढ़ापे में सहारा मिला। तो ये जो चीज़ है वो हर किसी, मतलब इसमें से ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपको हर एक चीज़ एकदम मिल ही जाए, कोई ना कोई चीज़ होगी जो कि आपको नहीं मिलेगी। तो इसी चीज़ को कहते हैं इनकम्प्लीटनेस। तो कुछ लोग क्या करते हैं, कुछ लोग अपना जीवन को परफेक्ट बनाने के लिए हर तरीके का हाथ पैर मारते हैं। तो वही कवि भी कह रहे हैं कि मैंने कि मैंने भी अपने जीवन को परफेक्ट बनाने के लिए मैं दर दर भटकता रहा, मैं कभी यहाँ जाता तो कभी वहाँ जाता, लेकिन प्रत्येक पग पर कुछ ना कुछ रोड़ा अटकता ही रहा। लेकिन मैंने जितनी भी कोशिश की कि मैं अपने जीवन को परफेक्ट बनाऊं, हर एक जगह पे रोड़ा जो है वह अटकता ही रहा। मतलब जीवन जो है वो परफेक्ट हो नहीं सकता है, ठीक है। तो वो कहते हैं कि फिर मैं निराश क्यों हूँ, वाई आई शुड बी, मैं क्यों दुखी हूँ इस चीज़ को। जीवन इसी का नाम है, मतलब इसी को जीवन कहते हैं जो कि इनकम्प्लीट ही रह, रहती है हमेशा। जीवन है ही वह चीज़ जो कि इनकम्प्लीट रहे। तो अगर इनकम्प्लीट होने का मतलब जीवन ही है तो फिर मैं इस बात को लेकर ना दुखी क्यों हूँ। चलना जो है वह मेरा काम है और मुझे उसी पे ध्यान देना है, ठीक है। फिर एक कुछ साथ में चलते रहे, कुछ बीच ही से फिर गए, पर गति जीवन की ना रुकी, सो गिर गए सो गिर गए। चलता रहे हर दम उसी की सफलता अभिराम है, chalna hamara kaam hai. अब यहाँ पे जो हमारी ज़िंदगी में होता है कि कुछ लोग हमारे साथ रहते हैं, दो पल के लिए साथ रहते हैं, फिर बाद में चले जाते हैं। तो उन्हीं लोगों के ऊपर में बोला गया है कि ये जीवन में कुछ साथ चलते रहे, मतलब जीवन में कुछ ऐसे लोग आए जो कि साथ में चलते ही रहे, आज भी वो हमारे साथ हैं। और कुछ लोग ऐसे आए <coughs> जो कि बीच से ही निकल गए। मतलब बहुत लोग होते हैं ना जो कि धोखा दे देते हैं, या फिर बहुत लोग होते हैं जिनसे एकदम से कांटेक्ट छूट जाता है। ये आप क्लास ट्वेल्व के बाद देखेंगे, जब आप क्लास ट्वेल्व के बाद अपने कॉलेज में जाएंगे तो छः महीने बाद कोई किसी को नहीं पूछेगा कि कौन कहाँ पे है। वही दोस्त जो कि क्लास ट्वेल्व में एक ही दो तीन बेंच के बीच में हम लोग का गैंग होता था, वह गैंग अब कहाँ होगा यह किसी को नहीं पता है। कोई, आ, कोई कोलकाता में होगा तो कोई वर्धमान में होगा, तो कोई मुंबई में होगा, तो कोई चेन्नई में होगा, कोई दिल्ली में होगा। ऐसे ही आप हर जगह आप लोग ये हो जाएंगे, स्कैटर हो जाएंगे, और कुछ कुछ लोग तो होंगे जो कि विदेश भी जाएंगे। तो यही चीज़ यहाँ पे बोला गया है कि कुछ लोग होते हैं जो कि साथ में चलते रहते हैं। जैसे मेरा एक स्कूल का दोस्त है, वो मेरे साथ अभी भी है, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि बीच से ही निकल जाते हैं, बहुत जो कि बीच में ही आपका साथ छोड़ के चले जाते हैं। लेकिन इससे जो जीवन की जो गति है वह रुकती नहीं है, मतलब इससे जीवन रुक नहीं जाता है। और जो गिर गए सो गिर गए, मतलब यहाँ पे उन लोगों के बारे में बोला गया है जो कि जीवन से अपनी जंग हार जाते हैं। बहुत लोग होते हैं जिनका जीवन पूर्ण ही नहीं हो पाता है, लेकिन उनका जीवन बीच में ही ख़त्म हो जाता है। मतलब जो लोगों की अकस्मात मृत्यु हो जाती है उन्हीं के बारे में बोला गया है। चलता रहे हरदम उसी की सफलता अविराम। और यहाँ पे वो एक चाबी बताते हैं कि जो हमेशा अपने जीवन में चलता रहता है सफलता भी उसी को मिलती है। जो बीच में रुक जाता है उसको कभी भी सफलता नहीं मिलती है। इसीलिए हमें हमेशा चलते रहना चाहिए, क्योंकि चलना जो है वह हमारा काम है। अब अब यही हमारा पोयम था जिसमें बेसिकली एक ही चीज़ के ऊपर में बोला गया है कि जीवन में बहुत कुछ होता है, दुख सुख लगा रहता है, लोगों का आना जाना लगा रहता है, लेकिन इससे कभी भी जीवन की जो गति है वह रुक नहीं जाती। जो कि हम लोग बोलते हैं कि चलती का नाम ज़िंदगी, तो ये जो ज़िंदगी है वो हमेशा चलती ही रहती है। इसमें बहुत कुछ होते हैं, कभी यहाँ से तो कभी वहाँ से तो कभी वहाँ से, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि जीवन जो है वह रुक जाता है। क्यों? क्योंकि चलना जो है वही जीवन का काम है। जीवन वह गाड़ी है जो कि हमें, जिसके पहिए हमेशा ही गोल गोल घूमते रहते हैं। ओके, सो यही था आज का लेक्चर। ये काफ़ी इजी सा पोयम था क्योंकि इसमें कोई भी संस्कृत के शब्द, कोई भी अवधी भाषा के शब्द, वैसा कोई कठिन शब्द का यहाँ पे इस्तेमाल नहीं था। सभी आपके लोकल हिंदी लैंग्वेज से ही लिए गए हैं। तो ये बहुत ही इजी सा पोयम था। होप आप सभी को समझ में आया होगा। एंड आज का लेक्चर भी यहीं पे एंड होता है। मिलते हैं एक अगले वीडियो में एक अगले लेक्चर के साथ। एंड यस, अगर ये आपका एग्जाम में आता है तो इसे ज़रूर अटेम्प्ट कीजिएगा क्योंकि ये बहुत स्कोरिंग सा चैप्टर है। ओके, सो मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए do take very good care of yourselves. Bye bye, जय हिंद।